पहली बार मीडिया से भी करेंगे चर्चा एक बार फिर आपको बता दे बैक टू बैक अमिशा मद्ध प्रदेश के दौरे पर है 29 जुलाई की देशाम फिर मद्ध प्रदेश आने वाले अमिशा राजधानी भोपाल में पदादी कारियों की बैठरक लेंगे 30 जुलाई को वे मीडिया से रूबर होंगे पार्टी के आगामी एजेंडे को लेकर चर्चा की जाएगी जाना पाओ भगवान पशुराम की जन में इस थली भी जाएंगे अमिशा इंदोर में आयो जो तबूस सम्मेलन में वे शामिल होंगे जिलों में बारिश का लट जारी किया गया है मध्य प्रदेश के पूर्वी हिस्से में 2-3 दिन तक पानी गिरेगा राजधानी भोपाल इंदोर उज्जैन में हलकी बारिश की संभावना है पांच अगस्त से फिर से तेज बारिश होने का अनुमान है तो दिन दोरी और मंडला में मध्यम से तेज बारिश का लट ज़ारी किया गया है नर्मदापुरव में 4 घंटे में 2 इंच बारिश दर्स की गई है परिवार के सुसाइड मामले में पुलिस ने आरोपी को गरुफतार कर लिया है SIT ने जैपूर से मुहमत खलील को गरुफतार कर लिया है मृतक के बाकी बैंक ट्रांजेक्शन की जाच की जा रही है कुछ दिन पहले परिवार ने आपको बता दे सामोहिक आत्म हत्य की थी आरोपी को कोट में पेश कर तीन दिन के लिए रिमांट पर लिया गया है तो बड़ी ख़बर आपको बता दे Special Investigation टीम इस से पूरे मामले में जाच कर रही थी अब आरोपी कोट में गृफतार कर लिया उससे पूछताच लगातार जारी है कई और बड़े खुलासे इस मामले में हो सकते हैं